So hello guys welcome back to my channel और आज हमारे चैनल का जो वेलकम है हमारी गुन्नू करेगी। गुन्नू बहुत देर से रो रही है। क्यों रो रही हो गुन्नू? क्यों रो रही हो? बताओ सबको क्यों रो रही हो? सब तुम्हें देखेंगे पता है? सब कहेंगे गुन्नू कितनी गंदी है। मुँह क्यों छुपा रही हो? सबको अपना फ़ोन दिखाओ पहले फ़ोन। तुमने रात में ये है हमारी गुन्नू का पर्सनल फ़ोन। आगे से भी दिखाओ पीछे से भी दिखाओ। और बज रहे हैं मॉर्निंग के दस और अभी हम निकलने वाले हैं घर के लिए। प्रिया बैठी हुई है चाय हम लोगों ने पी ली है।
बांधना है टिफिन कि नहीं बांधना है? बैठी रहना।
प्रिया हाय हेलो। जीतू बैठा है। हाय हेलो राधे राधे। सारे बच्चे राधे राधे बोलो।
राधे राधे।
है ना? और आशीष चला गया है ड्यूटी। और रात में हम लोग है ना लेट आए थे फिर बैठे बैठे सारे लोग बातें करने लगे कोई व्लॉग भी शूट नहीं किया। तो अब थोड़ा सा ऊपर भी घूम के आते हैं क्योंकि अभी थोड़ी देर में हम निकलेंगे। परी के कल से एग्ज़ाम है तो परी को भी जाना है बारह बजे ट्यूशन। नहीं तो शाम को चली जाती है अगर पेपर ना होते तो शाम को चली जाती लेकिन अभी जाना पड़ेगा। तुम भी बनाओ गुन्नू। गुन्नू व्लॉगिंग कर रही है। हाँ बता देना कैसे कर रहे हैं व्लॉगिंग बताओ गुन्नू भी व्लॉगिंग कर रही है बुआ के जैसे है ना? बुआ के जैसे कर रही हो ना? बुआ के पारी तो कर दो पारी कर दो गाल पे बुआ के। बुआ के बुआ बहुत बोलती है ये। बहुत बोलती है बहुत। गुन्नू कुछ बोल दो ना। टिट्टो इधर आओ टिट्टो बोलेगी। बोल दो टिट्टो। अभी सारे सो के उठे हैं इसलिए इनकी शक्लें ऐसी हो रही हैं बाल वाल सब फैले हुए हैं। तुम भी इधर आके बताओ बोलो डब्बू। ये रही डब्बू। डब्बू देखो बोलती है hello guys hello guys कैसे हो आप सब?
Hello guys
क्या कर रहे हो?
hello guys कैसे आप सब?
आप लोगों ने नाश्ता किया?
आप लोगों ने नाश्ता किया?
आप लोगों ने क्या खाया?
आप लोगों ने क्या खाया?
और गुन्नू आपने क्या खाया? गुन्नू तुमने क्या खाया? दूध पिया?
गोबर।
गुन्नू गोबर। गुन्नू आपने क्या खाया?
पूरी।
है? गुन्नू ने अभी पूड़ी खाई है? पूड़ी किसने बनाई? मम्मी ने पूड़ी बना दी थी?
मैंने
लेकिन लेकिन तुम्हारी मम्मी ने हमें तो पूड़ी दी नहीं। क्यों? हमें तो पूड़ी दी नहीं। तो वंदना हेलो हाय कुछ बोलो।
हाय।
राधे राधे बोला करो।
राधे राधे।
राधे राधे बोलने से आ, सारा मतलब अपना दिन भी अच्छा होता है और दूसरों का भी दिन अच्छा होता है।
बना रही
हाँ गुन्नू बनाओ बनाओ ब्लॉग बनाओ। सो प्रिया आप कुछ बोलना चाहेंगी? मेरे सब्सक्राइबर बोलते हैं आपकी सिस्टर बहुत पतली हो गई है। क्यों हो गई हो पतली?
हाँ हो गई हूँ मैं तो मैं तो शुरू से ही ऐसी हूँ।
शुरू से ऐसी नहीं है थी तो ये हट्टी कट्टी।
<laughs> मैं हट्टी कट्टी नहीं थी हट्टी कट्टी ये थी।
पर अभी कुछ
अभी पतली हो गई है।
नहीं मैं मैं देखो मैं हट्टी कट्टी शुरू से थी लेकिन मतलब मैं तो जैसी थी वैसी ही दिखती हूँ मैं ज़्यादा पतली नहीं दिखती। लेकिन ये पहले मोटी थी अभी कुछ प्रॉब्लम्स थी तो इंसान की लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती रहती है, लेकिन
शरीर का क्या है? शरीर तो बह जाएगा फिर कर लेंगे।
हाँ और क्या, और देखो, अगर आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आती है तो देखो एक एग्जांपल आपके सामने मैं हूँ, एक एग्जांपल ये भी है बट मैंने
किसी दिन बात करेंगे इस टॉपिक पे, अभी नहीं।
हाँ किसी दिन इस टॉपिक पे बात करेंगे, तब आप लोगों को बताएँगे कि लाइफ में ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन हम लोग है ना हर चीज़ यूट्यूब पर नहीं बताते हैं। और दूसरा हमारे मम्मी पापा भी नहीं है तो कहीं ना कहीं ना हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम को फेस करने में दिक्कत होती है, लेकिन हम चारों भाई बहनों की बाउंडेशन इतनी अच्छी है कि हम लोग एक दूसरे के साथ में और सपोर्ट में खड़े रहते हैं।
डब्बू चुड़ैल। मैं देख रहा हूँ फ़ोटो में।
देखो क्या होता है, पैसा और ये सब चीज़ें ना एक टाइम तक के लिए रहती हैं, लेकिन ये देखो पैसा आपका यहाँ काम आएगा, लेकिन जब हम एक जगह हमें और भी जाना है, लेकिन जब हम वहाँ जाएँगे ना तो वहाँ हमारे कर्म काम आएँगे जो हम कर रहे हैं, अच्छे या बुरे। क्योंकि जिस तरीके से हमें यहाँ पे लोग हमारे लिए अच्छा बुरा बोलते हैं, वैसे ही वहाँ पे भगवान भी हमारे लिए अच्छा बुरा सोच के बैठे होते हैं। तो हमें अपने कर्मों को भी अच्छा रखना चाहिए, कौन हमारे बारे में क्या सोचता है, क्या कहता है, उससे मतलब नहीं होना चाहिए। लेकिन इसी तरीके से हम चारों भाई बहन भी हमारे
लेकिन मेरे बुरे समय पे मेरे भाइयों ने, मेरी बहन ने मेरा बहुत साथ दिया।
तो बस देखो यही है, देखो अगर मैं देखो पैसों से मदद नहीं कर सकती हूँ, मैंने आपसे पहले भी बोला कि देखो मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं पैसों से मदद नहीं करती, लेकिन है ना एक है ना किसी को मेंटली सपोर्ट करना और किसी की आप है ना अपने हाथ पैरों से अगर हेल्प कर सकते हो तो ये भी एक बहुत बड़ी हेल्प होती है, क्योंकि इंसान के पास जब बुरा वक्त आता है ना तो सबसे पहले ना वो मेंटली डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें फेस की हुई हैं।
गुन्नू को देख कैसे देख रही है। और मैं तो बहुत ज़्यादा हो गई थी, बहुत ज़्यादा।
क्योंकि इंसान पे जब है ना कोई प्रॉब्लम आती है या फिर कोई कहते हैं ना बुरा वक्त देखो हर किसी की लाइफ में हर वक्त अच्छा नहीं रहता है, सुख दुख जोड़ा होता है तो कभी कभी प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन अगर आपके पास और आपके साथ कुछ ऐसे लोग हैं जो आपको मेंटली सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, देखो पैसे से को, हर कोई सपोर्ट नहीं कर सकता है, मैं जानती हूँ क्योंकि आजकल महंगाई इतनी है, सबके अपने परिवार है, लेकिन उस टाइम पे अगर मैं कह रही हूँ अगर आप सारा सपोर्ट पैसों का ही नहीं होता है।
सारा सपोर्ट पैसों का ही नहीं होता। कभी कभी आप, आपका साथ भी ज़रूरी होता है और उस टाइम पर जब प्रॉब्लम में अगर आपको कोई मिल जाए ना तो वो सपोर्ट सबसे ज़्यादा है।
सबसे ज़्यादा सपोर्ट होता है। और वैसे मेरे भाइयों की, हम चारों भाई बहनों की आदत है कि अगर हमसे कोई अपनी प्रॉब्लम शेयर करता है तो अगर हो सकता है तो पैसों से भी करते हैं, अगर करने लायक होते हैं तो बाकी मेंटली सपोर्ट देखो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैंने ये चीज़ देखी है कि ना इंसान ना जब मुसीबत आती है तो सबसे ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब होता है और उस टाइम पे उसके माइंड में क्या क्या चीज़ें आती हैं आप लोग समझ सकते हैं। तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और थोड़ा बच्चों के साथ थोड़ी मस्ती करती हूँ मैं। परी शौर्य बाहर गए हुए हैं, थोड़ा सा रेडी हो रहे हैं, अभी हम लोग निकलेंगे। और कल का जो व्लॉग है आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना।
गुन्नू को देख गुन्नू।
ये मेरी बेस्टी है, इसकी छोटी कैचे बुआ ऐसे करती है, ऐसे कैचे बता दो, कैचे कैचे बता दो ना सबको, सब तुम्हें देखेंगे।
इसी पोजीशन में बैठी थी। बोलो तो सही कुछ।
क्या चुकलती है? कुन्नू को। और ये रही हमारी टिट्टो। टिट्टो को खांसी हो रही है। अगर कोई है ना आयुर्वेदिक मतलब दवा हो ना जो कि ये खा ले, बाकी तो वैसे आयुर्वेदिक दवा थी लौंग की और शहद की, जो कि इसको खिलाई है, इसने खाई नहीं है। अगर कोई ऐसी आयुर्वेदिक दवा हो ना जो ये खा ले, मीठी हो तो बताना ज़रूर इसको खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। क्योंकि भाई आप लोगों से मैं पूछती हूँ और आप लोग मुझे कोई नुस्खे बताते हैं तो मैं उनको फॉलो भी करती हूँ। बाकी तो ढेर सारे नुस्खे पता है, लेकिन ये खाते नहीं है ये।
छोटी बनाया करो ना ये बाल क्यों खुली रखती हो?
इनकी कटिंग करवानी चाहिए। तो चलिए हम थोड़ा सा तैयार व्यार हो लेते हैं, क्योंकि हमें अभी निकलना थोड़ा ऊपर भी घूम के आते थी सिर्फ़ एक साड़ी लाई थी और यही सूट पहन के आई थी।
हाँ या तो छोटी कर लो।
तो मैंने कहा घर जाके ही नहाऊँगी। घर मायके से इतना, मायके से ज़्यादा दूरी पे नहीं है तो दस पंद्रह मिनट में घर पहुँच जाते हैं। तो वंदना ने बोला था कि दीदी खाना खा लो। मैंने कहा नहीं, खाना घर जाके ही खाऊँगी क्योंकि मम्मी सुबह, मम्मी ने दुकान खोली होगी तो घर पे भी काम वाम पड़ा होगा। और परी को ना बारह बजे ट्यूशन जाना था, परी का सोलह फरवरी का एग्ज़ाम था। तो भाई तो बोल रहा था कि शाम को चली जाइए, मैंने कहा नहीं, परी का एग्ज़ाम है तो परी को ट्यूशन जाना है। तो सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, अगर आपको कहीं आना जाना है तो वो भी देखना पड़ता है, अगर हम किसी के यहाँ नहीं आएँगे जाएँगे तो हमारे यहाँ भी कोई नहीं आएगा। तो इसी वजह से अब मेरी जो फ्रेंड है उसके यहाँ भी जाना ज़रूरी था और उसके बाद फिर रात को लेट हो गई थी। वैसे तो मैं रात को ही आने वाली थी, लेकिन रात को हो गई थी मैं लेट तो रात में नहीं आई। तो सुबह सुबह फटाफट से निकल गई। यहाँ पे बज रहे थे दस बज रहे थे, साढ़े दस बजे तक हम लोग घर आ गए थे, साढ़े दस ग्यारह बजे तक हम लोग घर आ गए थे। तो यहाँ पे वंदना बर्तन धो रही थी, मैंने ओरिजिनल वॉइस म्यूट कर दिया। तो अस्सू बोल रहा था कि चलो बुआ चाय पियो, चल के नीचे चाय पी ली थी एक बार। तो अस्सू यहाँ पे खड़ा हुआ है, कह रहा है बुआ चलो ऊपर मेरे साथ ही चलो आप।
हाँ चाय बन गई है।
यहाँ बच्चे दूध पी रहे हैं।
परी का तो बेचारी का चिल्ला चिल्ला। और इधर देखो इधर भी तो बनाओ उनकी। नए गेस्ट आए हैं हमारे घर में।
हाँ और हमारे घर में न्यू गेस्ट आए हैं।
डब्बू
ले।
वाह
डब्बू बैठो खाओ।
इनका नाम रोजी रोनी है।
रोजी रानी।
रोजी और रोबी।
रोजी और रूबी।
रोबी।
रॉबी।
रोबी रोबी।
बड़ी दीदी है।
शो हाय। आए हैं ये छोटे छोटे से मेहमान। देखो new baby new born baby आए हैं न्यू बॉर्न बेबी। दो हैं ये इनका नाम है रोजी और रूबी रोबी। रॉबी।
तो ये रखे
बेचारे अभी डर रहे हैं ये।
कहाँ से लाए?
ये नाम ये नामकरण करा है आपके भतीजे ने।
इसका नाम रॉबी है
रॉबी है।
तो नामकरण करने वाले पंडित जी हैं आपके भतीजे।
बेचारे डर रहे हैं ये भी।
मेरे पास नहीं आते जैकेट में घुसे जैकेट में घुस जाएँगे और घुसे रहेंगे।
छोटे हैं ना।
सो गाइज़ यहाँ पे चेतना ने चाय बना ली थी तो हम लोग चाय पी रहे थे और पता है मेरा ना सर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा था, पता नहीं <laughs> मुझे क्यों सर दर्द हो रहा था, बहुत ज़्यादा। सुबह से ही मेरे सर में दर्द हो रहा था, रात को भी मेरे सर में दर्द हो रहा था, लेकिन रात में मैं सो गई। सुबह उठी ना तो मेरे सर में इतनी तेज़ दर्द हो रहा था तो वो कह रही, दीदी चाय पी लो, चाय से बंद हो जाएगा। लेकिन फिर मैं घर आई थी ना तो मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई थी। मतलब मुझे ना, मैं यहाँ पे उससे कर रही थी, गुन्नू खड़ी हुई थी ना तो गुन्नू से हँसी मज़ाक कर रही थी तो हम लोग यहाँ पे चाय वगैरह पीने लगे। मैं ज़्यादा रुकी ही नहीं हूँ जो कि व्लॉग शूट कर पाती, ना ही मैं अपनी फ्रेंड के मायके में ज़्यादा रुकी और ना ही यहाँ पे ज़्यादा रुकी। यहाँ पे हम लोग रात को आए थे, आठ बजे के लगभग रात को आए थे और सुबह रात में क्या है, आते के साथ ही तैयार हुए और वहाँ चले गए और जाने के बाद फिर वहाँ से रात को एक बजे आए, आके बस सो गए और सोने के बाद सुबह थोड़ी बहुत देर के लिए उठे, चाय पी और फिर सीधे अपने घर निकल आए। तो ना तो ज़्यादा व्लॉग शूट हुआ तो बस यहाँ पे ये भैया हैं, ये छोड़ने के लिए आ गए थे। ये लोग मतलब ऑटो चला, ये ऑटो चलाते हैं, जो पापा का ऑटो है वो चलाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जाने की तैयारी कर रहे थे और बस फेस धोया और चल दिए।
फर्श कैसे गचर गचर हो रहा है ना?
तो यहाँ पे चेतना की जो मम्मी है ना वो वैष्णो देवी गई हुई थी तो कह रही थी कि दीदी प्रसाद ले जाओ, सबके लिए थोड़ा थोड़ा प्रसाद पैक कर रही थी वो।
चलो ले लेना प्रसाद।
तो यहाँ पे माता रानी का प्रसाद ले रहे थे। पता नहीं हमें वैष्णो देवी जाने का मौका कब मिलेगा तो कोई नहीं, प्रसाद तो माता रानी का मिल ही जाता है।
और ये पल्ले डब्बू।
तो कहीं ना कहीं से अब की बार हमारे यहाँ पे ना वैष्णो देवी का बहुत बार कई जगह से प्रसाद आया है।
अरे सामान तो ले लिया ना सारा।
और उसके बाद हम लोग यहाँ पे निकलने लगे थे और आप लोगों को मेरी आँखें ना
हाँ।
अभी मामा मामा आए ये भी नहीं और पेपर है तुम्हारे।
सूजी सूजी सी लग रही होंगी क्योंकि मैं अभी उठी थी नौ, साढ़े नौ बजे और उठ के बस चाय मुँह हाथ धोया, फ्रेश हुए और चाय पी के बस सीधे हम निकल लिए थे क्योंकि दस, साढ़े दस बज गए थे, बारह बजे परी को ट्यूशन जाना था तो इस वजह से निकल लिए थे। तो यहाँ पे परी <laughs> थोड़ा सा व्लॉग शूट कर रही है। मैं परी को ही दे देती हूँ फ़ोन के थोड़ा बहुत शूट कर लो, उसका मन करता है तो वो कर लेती है, उसका मन नहीं करता है तो वो नहीं करती है। तो यहाँ पे बस गले मिल रही थी। भाई तो बोल के गए थे कि रुक जा, लेकिन रुकते कहाँ से, क्योंकि बच्चों के एग्ज़ाम वगैरह सारी चीज़ें देखने पड़ती है, पता है। मन तो बहुत करता है कई जगह जाने का, लेकिन नहीं जा पाते हैं क्योंकि जब आप लोग खुद को पता है ना कि जब हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी है और उन जिम सारी जिम्मेदारियों को निभाना होता है। वैसे तो मुझसे परी ने ना मना किया था कि मम्मी मैं नहीं जा रही हूँ, आप चली जाओ, लेकिन है ना मेरे को ना परी को कहीं छोड़ने का मन नहीं करता है। परी क्या शौर्य को भी छोड़ने का मन नहीं करता है क्योंकि बच्चे हैं, मम्मी घर पे नहीं है, पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, क्या शैतानी दे रहे हैं। तो यहाँ पे जो टिट्टो है वो बोल रही थी कि मैं भी बुआ के साथ जाऊँगी और मैं बुआ के घर रहूँगी जाके, तो बस हम लोग निकल दिए थे। भाई दोनों ड्यूटी चले गए थे, तो हम लोग यहाँ पे ऑटो में आ रहे हैं। प्रिया को अपने काम से जाना था बैंक के, तो प्रिया भी हमारे साथ ही बैठ गई थी। तो प्रिया अभी बैंक के लिए उतर जाएगी और हम लोग अपने घर निकल जाएंगे।
तो बस घर पहुँचने के बाद फिर मिलते हैं आप लोगों से। सो गाइज़ मैंने आप लोगों को पिछले व्लॉग में बताया था कि हमारी दिल्ली में बागेश्वर धाम बाबा आए थे, अनिरुद्ध आचार्य जी आए थे, जो उनका पाठ हुआ था ना, वो यहीं पे हुआ था। ये बहुत बड़ा मैदान है, पता है, कम से कम आठ दस लाख आदमी आए थे और ये मेरे मायके के बिल्कुल पास में ही हैगा, ज़्यादा दूर नहीं है।
So hello guys welcome back to my channel और आप सभी को मॉर्निंग की राधे राधे जय श्री श्याम। सो, मैंने अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग मॉर्निंग से कर दी है और आज है परी का first exam first board exam तो मैंने सोचा चलो अपनी फैमिली से भी हम सब लोगों का आशीर्वाद तो परी के साथ है ही है लेकिन आप लोग मेरी फैमिली हो और मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों का आशीर्वाद की भी परी को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो परी का आज है फ़र्स्ट एग्ज़ाम तो आप लोग अपना प्यार और आशीर्वाद परी को ज़रूर देना ब्लेसिंग्स देना परी को, ताकि परी के सारे पेपर बहुत अच्छे अच्छे जाएँ और परी टेंथ क्लास को बहुत अच्छे से क्लियर करे। सो परी,
आप सब मुझे बहुत सारी बेस्ट बेस्ट विशेस देना।
हाँ आप लोग अपनी ब्लेसिंग्स देना परी को, ताकि परी बोर्ड के जो एग्ज़ाम है वो अच्छे से दे पाए। दूसरे स्कूल में जा रही है, परी के ताऊजी छोड़ने के लिए जा रहे हैं और मुझसे ज़्यादा टेंशन ना सब, सारे घर वालों को है। हालाँकि मम्मी को भी टेंशन होती है कि बच्चा कैसे जाएगा, लेकिन सारे फैमिली वालों को भी परी की बहुत ज़्यादा टेंशन है, वो छोड़ने जा रहे हैं, लेके आएँगे और आप लोग अपनी प्यारी प्यारी ब्लेसिंग्स बच्चों को देना। आज परी की जो मामी है, बड़ी वाली मामी है, उनका सुबह ही सुबह फ़ोन आ गया परी को विश करने के लिए कि परी बेस्ट ऑफ़ लक। बहुत सारे लोगों ने, मैंने देखा व्हाट्सअप पे बहुत सारे लोगों ने, परी के ट्यूशन टीचर ने और और भी बहुत सारे लोगों ने परी को बेस्ट ऑफ़ लक बोल रखा था। तो बहुत अच्छा लगता है कि मतलब लो, जो हमसे जुड़े हुए लोग होते हैं, उन्हें खुशी होती है कि हमारा बच्चा पेपर देने जा रहा है तो हम लोग उसे बेस्ट ऑफ़ लक बोलें। मेरी तरफ़ से भी जो सारे बच्चे टेंथ ट्वेल्थ के एग्ज़ाम देने जा रहे हो, मेरी तरफ़ से बेस्ट ऑफ़ लक। आप लोगों के पेपर बहुत अच्छे अच्छे जाएँ और मन लगाकर पढ़ाई करना, मन लगाकर पेपर देना, बिल्कुल भी डरना नहीं। और।
सो गाइज़ आज मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी कि मेरी छोटी सी बेटी जब इसके पापा गए थे तो ये कितनी छोटी थी और आज टेंथ क्लास में आ गई है। तो मैं यहाँ पे ना इसको दही और चीनी खिला रही थी। तो खुशी होती है बहुत, लेकिन कहीं ना कहीं ना थोड़ी सी कमी भी महसूस होती है कि अगर आज परी के पापा होते तो बहुत ज़्यादा खुश होते कि मेरे बच्चे इतने बड़े हो गए हैं और <laughs> इस क्लास में आ गए। कहीं कोई नहीं, पर मैं उनके मम्मी पापा दोनों हूँ। वैसे तो घर के सभी लोग खुश होते हैं। तो आप लोगों को आज का व्लॉग कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और अपनी ब्लेसिंग्स परी को ज़रूर देना। Bye bye.